Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेन की वर्कशीट नंबर 64। ये वर्कशीट संडे की छुट्टियों के बाद हमारे पास आई है और आज है हिंदी व्याकरण रस सिद्धांत। तो हम लोग आज के वर्कशीट में रस सिद्धांत पढ़ेंगे और ये वर्कशीट पुनरावृत्त है, मतलब दोहराई जा रही है। इससे पहले भी ये वर्कशीट और ये जो टॉपिक्स हैं ये आपके सामने से गुजर चुके हैं। पुनः इस टॉपिक्स को हम लोग वर्कशीट नंबर 64 में करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, अब तक हमने जाना कि काव्य या साहित्य को पढ़ने सुनने से उत्पन्न होने वाली आनंद की अनुभूति को ही रस कहा जाता है। अभी आप लोग क्या करते हैं, अगर खाली समय होता है तो आप क्या करते हैं, आप मोबाइल देखते हैं। मोबाइल में या तो कोई कार्टून देखते हैं या फिर गेम खेलते हैं या व्हाट्सएप फेसबुक में लगे रहते हैं। लेकिन कुछ समय पहले को इमेजिन कीजिए, अगर जिस समय मोबाइल नहीं था, टीवी नहीं था, तो लोग मन बहलाने के लिए क्या करते थे? बहुत समय पहले के लोग, बहुत समय पहले नहीं, पंद्रह साल पहले के मान लीजिए या बीस साल पहले के मान लीजिए, जब लोगों को के पास टीवी तो थी लेकिन मोबाइल जैसे मनोरंजन के साधन नहीं थे, संचार की सुविधा नहीं थी, तो किताबें पढ़ा करते थे। किताबों में कहानियाँ पढ़ते थे, काव्य पढ़ते थे, कविताएँ पढ़ते थे। रामायण का एक काव्य है, महाकाव्य उसको माना जाता, बहुत लंबा है, बड़ा है, और उपन्यास पढ़ते थे। तो उन सबको पढ़ने के बाद, उन सभी साहित्यों को पढ़ने के बाद एक आनंद की अनुभूति होती थी और वो अनुभूति इस तरह की होती थी कि लोग उसको पढ़ते ही जाते थे। जब तक वो कहानी समाप्त नहीं होती थी पढ़ते जाते थे, जब तक वो कविताएँ समाप्त नहीं होती थी वो पढ़ते जाते थे। तो इस पढ़ने से क्या होता था कि उनके अंदर आनंद की अनुभूति होती थी, आनंद उत्पन्न होता था। और जो आनंद उत्पन्न होता था और उस आनंद को वो अनुभव करते थे, उसे ही रस कहा जाता है। रस के चार अंग अस्थाई भाव, चार अंग अस्थाई भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव होते हैं। एक अस्थाई भाव होता है, विभाव होता है, अनुभाव होता है और संचारी भाव होता है। अस्थाई भाव वे भाव जो वे भाव हैं जो मन में अस्थाई रूप से स्थापित रहते हैं, मतलब लंबे समय तक चलते हैं।
अस्थाई भावों के उद्बोधक कारण को विभाव कहते हैं। मतलब जिस कारण से अस्थाई भाव उत्पन्न होते हैं उनको विभाव कहते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। अब हम अनुभाव और संचारी भाव के बारे में जानेंगे। मतलब अस्थाई भाव जान गए, विभाव जान गए, मतलब जो भी विचार, जो रस हमारे मन में लंबे समय तक बना रहता है वो अस्थाई भाव कहलाता है। अस्थाई भाव के उद्बोधक कारण को विभाव कहते हैं। अब अनुभाव, मनोगत, मन में उत्पन्न भाव को व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया अनुभाव कहलाती है। जैसे हम किसी चीज़ से डर गए तो डरने के बाद वहाँ से हम हटते हैं, या फिर हमें किसी बात से दुख पहुँचा तो जब दुख पहुँचता है तो क्या होता है, हमारे आँखों से अश्रु निकलने लगते हैं। तो यह शारीरिक प्रक्रिया है। तो उस भाव को व्यक्त करने के लिए जो शारीरिक प्रक्रिया हमारे शरीर से गुजरती है, निकलती है, उसे हम लोग अनुभाव कहते हैं। और यह अनुभाव आठ प्रकार की होती है, जो स्तंभ, स्वेद, रोमांच, भंग, कंप, विवर्णता, अश्रु और प्रलय, ये आठ प्रकार की अनुभाव होती है। उसके बाद होता है संचारी भाव। संचारी भाव मतलब हृदय या मन में संचरण, आने जाने वाले भावों को ही संचारी भाव कहा जाता है। जैसे यह भाव अस्थाई भाव के साथ उत्पन्न होकर कुछ समय बाद समाप्त हो जाते हैं, अर्थात यह अस्थाई भाव मन में अस्थाई रूप से नहीं रहते हैं, आते हैं जाते हैं, ये लंबे समय तक मन पर प्रभाव नहीं डालते हैं। इनको हम लोग संचारी, संचारी का मतलब ही संचरण शब्द से संचारी आया, संचरण मतलब जो आते जाते रहता है। तो ये भाव हमारे मन में आते जाते रहते हैं। संचारी भाव की संख्या तैंतीस होती है। ये कौन कौन है? हर्ष, विषाद, श्रास, लज्जा, ग्लानि, चिंता, शंका, असूया, अमर्ष, मोह, गर्व, उत्सुकता, उग्रता, चपलता, दीनता, जड़ता, आवेग, निर्वेद, धृति, मति, विबोध, वितर्क, श्रम, आलस्य, निद्रा, स्वप्न, स्मृति, मद, उन्माद, अभित्था, अपस्मार, व्याधि, मरण। ये सभी संचारी भाव हैं और इनकी संख्या तैंतीस है। ये सभी भाव हमारे मन में आते जाते रहते हैं और ये अस्थाई भाव के साथ आते जाते हैं।
रस सिद्धांत के प्रणेता आचार्य भरत मुनि ने नौ प्रकार के रस का उल्लेख किया है। रस सिद्धांत के प्रणेता कौन है, इस बात को हम याद रखेंगे। रस सिद्धांत के प्रणेता हैं आचार्य भरत मुनि और इन्होंने नौ प्रकार के रस का उल्लेख किया है, किंतु अब रसों की संख्या ग्यारह कही जाती है। जैसा कि आप जान चुके हैं, प्रत्येक रस का एक अस्थायी भाव होता है जो इस प्रकार होता है। तो यहाँ एक टेबल बनाया गया है और इस टेबल में रस का नाम और उसका अस्थायी भाव, यहाँ ग्यारह रस दिए गए हैं और ग्यारह रस के नाम और उनके अस्थायी भाव दिए गए हैं। यहाँ दो रस बाद में जोड़े गए हैं। ये जो नौ तक रस हैं, ये इसके प्रणेता आचार्य भरत मुनि थे और इन्होंने रसों की संख्या नौ बताई है। यहाँ देखिए, रस का नाम श्रृंगार रस से रति भाव उत्पन्न होता है, करुण रस से शोक भाव उत्पन्न होता है, रौद्र रस से क्रोध का भाव उत्पन्न होता है, वीर रस से उत्साह का भाव उत्पन्न होता है, हास्य रस से हँसी या हास्य का भाव उत्पन्न होता है, शांत रस से निर्वेद या शांत का भाव उत्पन्न होता है, भयानक से भय का भाव उत्पन्न होता है, अद्भुत से विस्मय भाव उत्पन्न होता है, विभत्स से घृणा या जुगुप्सा की भाव उत्पन्न होती है, वात्सल्य से ममता स्नेह का भाव होता है और भक्ति से वैराग्य या अनुराग का भाव उत्पन्न होता है। तो इस तरह से ग्यारह रस के ग्यारह भाव कहे गए हैं, ग्यारह अस्थायी भाव कहे गए हैं। आज के वर्षित में हम लोगों ने रस सिद्धांत में रस के चार अंग पढ़े, अस्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। और इसके बाद रस के नाम और उनके अस्थायी भाव के बारे में जाना। हमने ये भी जाना कि रस सिद्धांत के प्रणेता आचार्य भरत मुनि हैं और रसों की संख्या ग्यारह है। इस वर्षिक में आपके लिए चार प्रश्न दिए गए हैं और चारों प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, अनुभाव किसे कहा गया है और अनुभाव की संख्या कितनी है। संचारी भाव किसे कहा गया है और संचारी भाव की संख्या कितनी है। रस सिद्धांत के प्रणेता कौन है, उन्होंने रसों की संख्या कितनी बताई है और अनुभाव के कितने प्रकार हैं, उनके नाम लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर करते हैं। और अभी कोरोना चूँकि बढ़ता जा रहा है, इसलिए अब हमें बहुत ज़्यादा एहतियात बरतने की आवश्यकता है। तो नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। चलिए अब इनके प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक है, अनुभाव किसे कहा गया है और अनुभाव, अनुभावों की संख्या कितनी है। तो इसका उत्तर है, अनुभाव मन में उत्पन्न भाव को व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया अनुभाव कहलाती है। यह आठ प्रकार की होती है।
आपने समझ लिया, मन में उत्पन्न करने वाले भाव को व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया अनुभाव कहलाती है और यह आठ प्रकार की होती है: स्तंभ, स्वेद, रोमांच, भंग, कंप, विवर्णता, अश्रु और प्रलय। इसके बाद है प्रश्न दो। प्रश्न दो है, संचारी भाव किसे कहा गया है? संचारी भाव की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है संचारी भाव हृदय या मन में संचरण करने वाले भावों को ही संचारी भाव कहा जाता है। संचारी भाव की संख्या तैंतीस होती है। उसके बाद है प्रश्न तीन, और प्रश्न तीन है रस सिद्धांत के प्रणेता कौन थे? उन्होंने रसों की संख्या कितनी बताई है? तो इसका उत्तर है रस सिद्धांत के प्रणेता आचार्य भरत मुनि थे। उन्होंने नौ प्रकार के रसों की संख्या बताई है। और प्रश्न चार है अनुभाव के कितने प्रकार हैं, उनके नाम लिखिए। तो इसका उत्तर है अनुभाव के आठ प्रकार हैं जिनके नाम निम्नलिखित हैं: स्तंभ, स्वेद, रोमांच, भंग, कंप, विवर्णता, अश्रु और प्रलय। तो बच्चों ये थी आपकी आज की वर्कशीट, और आज की वर्कशीट में हम लोगों ने भाव और उसके भेद को समझा और इसके साथ ही वर्कशीट में आए प्रश्नों को भी सॉल्व किया। आप पूरी वर्कशीट हमारे साथ बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.